हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि CHART, OPTION CHAIN और OI buildup, ये तीन इंपॉर्टेंट फैक्टर है और हमें ट्रेडिंग करते समय किसको FOLLOW करना, अगर हमें तीनों अलग-अलग चीज़ बता रहा है तो उस टाइम पे हमें CHART को FOLLOW करना है या फिर OPTION CHAIN को FOLLOW करना है या फिर OI buildup को FOLLOW करना है। कई लोग CHART को FOLLOW करते हैं, उनको भी नुकसान उठाना पड़ता है, कई लोग OPTION CHAIN को FOLLOW करते हैं, उनको भी लॉस उठाना पड़ता है, और कई लोग OI buildup को ही FOLLOW करते हैं, उनको भी लॉस उठाना पड़ता है। तो कब हमें किसको FOLLOW करना वो हम इस वीडियो में डिटेल से समझेंगे और इस तीनों को लेके जो कंफ्यूजन है आपके मन में वो सारा कंफ्यूजन हम इस वीडियो में दूर करने की कोशिश करेंगे। सो चलिए इसको सीखते हैं। इसके बाद हम HDFC limited के डेली टाइम फ्रेम के CHART को भी देखना चाहेंगे। अगर आप यहाँ पे HDFC limited के डेली टाइम फ्रेम के CHART को देखो तो यहाँ पे क्या देखने को मिल रहा है कि प्राइस आपका एक पार्टिकुलर रेंज में ट्रेड करता हुआ दिख रहा है और इसको अगर हम अच्छे से ड्रॉ करें तो यहाँ पे आपको क्या देखने को मिलेगा, आपको एक फ्लैग पैटर्न भी देखने को मिलेगा। चाहे आप फ्लैग पैटर्न ले लीजिए या फिर रेंज बाउंड मूव ले लीजिए, हमें यहाँ पे बाई साइड की तरफ कब जाना है अकॉर्डिंग टू डेली CHART, जब प्राइस इस लेवल को ब्रेक करके ऊपर निकलेगा और ये लेवल है आपका 2525, यानी जो हमें ब्रेकआउट देखने को मिला था 5 मिनट के टाइम फ्रेम पे 2500 के ऊपर, वहां पे हम बाई तो कर सकते हैं 5 मिनट के टाइम फ्रेम के बेसिस पे, लेकिन डेली CHART हमें यहाँ पे बाइंग करने को अवॉइड करने को बोल रहा, मतलब डेली CHART से हमें कोई डायरेक्शन मिलता हुआ नहीं दिख रहा, नो क्लियर डायरेक्शन यहां से हमें मिल रहा है। तो हम डेली CHART और 5 मिनट के CHART पे आए, दोनों ही एक दूसरे को काफी हद तक कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है। अब हम यहाँ पे आते हैं OPTION CHAIN पे। अगर आप HDFC limited के OPTION CHAIN को देखो तो देखोगे उस टाइम पे भी 2500 के लेवल पे हमें कॉल साइड की तरफ सबसे ज़्यादा OI देखने को मिल रहा था। उस टाइम पे भी लगभग 8 लाख से ज़्यादा हमें OI देखने को मिल रहा था और पुट साइड की तरफ OI बहुत ज़्यादा कम था। तो यहाँ पे हमें एक चीज़ और पता चल रहा था कि जो प्राइस है वो 2500 के ऊपर ज़्यादा देर नहीं टिकने वाला है, क्योंकि प्राइस उसके ऊपर जाने के बावजूद भी यहाँ पे कॉल राइटर्स में कोई कमजोरी देखने को नहीं मिल रहा था। मतलब कॉल राइटर्स को एकदम भरोसा था कि प्राइस वापस से 2500 के लेवल पे आता हुआ दिखेगा। मतलब ऑप्शंस राइटर की अगर हम बात कर ले, यानी कॉल राइटर्स की बात कर ले, तो वो भी मान रहे थे कि प्राइस यहाँ से नीचे साइड की तरफ आने वाला, यानी प्राइस आपका डाउनफॉल आने वाला है अगर ये 2500 के ऊपर जाता है तो।
लेकिन 2500 के ऊपर टिक भी सकता है और ये सारे कॉल राइटर्स ट्रैप भी हो सकते हैं। लेकिन ये कब ट्रैप होंगे? जब यहाँ पे बायर्स एंट्री करते हुए दिखेंगे तब। अब बायर्स का हमें आइडिया कहाँ से मिलेगा, उसके लिए हमें देखना पड़ेगा OI बिल्डअप, यानी ओपन इंटरेस्ट में कैसा बिल्डअप हो रहा है, वहां पे बायर्स एंट्री कर रहे हैं कि नहीं कर रहे। अगर बायर्स एंट्री कर रहे हैं that means to price आपका 2500 के ऊपर टिक सकता है। अगर बायर्स एंट्री नहीं कर रहे हैं तो प्राइस इसके ऊपर टिकना मुश्किल हो जाएगा। तो चलिए हम इसके OI बिल्डअप को देखते हैं। और OI बिल्डअप आप कहाँ पे देख सकते हैं? OI बिल्डअप आप देख सकते हैं धन के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में। ये सब कुछ आपको फ्री में मिल जाएगा। आप लाइव मार्केट में किसी का भी फ्यूचर CHART ओपन करके आप 15 मिनट बिल्डअप पे जाएंगे तो आपको OI बिल्डअप देखने को मिल जाएगा। तो अगर आपका Demat account धन में है तो ये डेटा आप आसानी से फ्री में देख सकते नहीं है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया, उस लिंक पे क्लिक करके आप धन में फ्री में अपना ट्रेडिंग और Demat account ओपन कर सकते हैं और उसके बाद ये डेटा का आप फ्री में इस्तेमाल कर सकते हैं। हम इसलिए आपको बोल रहे हैं धन में ट्रेडिंग और Demat account ओपन करना, क्योंकि ये डेटा आपको फ्री में कहीं पर भी नहीं मिलता है। अगर आपको ये डेटा चाहिए तो इसके लिए आपको चार्जेस पे करने की ज़रूरत है। लेकिन यहाँ पे एक तरीका है कि आप धन में अपना फ्री में ट्रेडिंग और Demat account ओपन कीजिए और फ्री में डेटा का एक्सेस कीजिए। इसके बेसिस पे आप आसानी से ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर हम पहला 15 मिनट की बात करें, 9:15 टू 9:30, तो यहाँ पे हमें शॉर्ट बिल्डअप देखने को मिल रहा। मतलब यहाँ पे जो मार्केट में एंट्री कर रहे हैं, जो लोग सेल साइड की तरफ जा रहे हैं वही लोग मार्केट में एंट्री कर रहे हैं। अब यहाँ पे बायर्स की तरफ से सपोर्ट मिलता हुआ नहीं दिख रहा है। मतलब यहाँ पे हमने जो भी कुछ देखा है वापस से हम 5 मिनट के टाइम फ्रेम पे आते हैं। 5 मिनट का टाइम फ्रेम हमें क्या बोल रहा है? 5 मिनट के CHART की अगर हम बात करें तो ये बोल रहा है कि यहाँ पे आप क्लियर कट बाई साइड की तरफ जा सकते हैं, ब्रेकआउट आया है। अगर हम यहाँ पे वन डे के CHART को देखें तो यहाँ पे हमें कोई डायरेक्शन मिलता हुआ नहीं दिख रहा है। वहीं यहाँ पे अगर हम OPTION CHAIN की बात करें तो OPTION CHAIN हमें क्या बता रहा है कि 2500 के ऊपर टिक पाना मुश्किल है, यानी प्राइस एनी how कहां हमें देखने को मिलेगा, बिलो 2500 प्राइस देखने को मिल सकता है, जैसा कि हमें OPTION CHAIN से पता चल रहा है। और अगर हम OI बिल्डअप की बात करें तो OI बिल्डअप यहाँ पे हमें क्या बोल रहा है, OI बिल्डअप हमें बोल रहा है कि सेल साइड की तरफ ट्रेड लो। एक बाई साइड की तरफ जाने के लिए बोल रहा है, एक कोई डायरेक्शन नहीं दे रहा है, एक बोल रहा है कि पर्टिकुलर लेवल के नीचे आएगा और चौथा बोल रहा है कि सेल साइड की तरफ दो। अब हमें कहीं से भी कोई क्लियर कट डायरेक्शन नहीं पता चल रहा है। अब ऐसे सिचुएशन में अगर आप OI बिल्डअप को FOLLOW करके सेल साइड की तरफ जा सकते हो तो यहाँ पे भी आपको लॉस हो सकता है। अगर आप OPTION CHAIN को FOLLOW करके किसी पर्टिकुलर लेवल के लिए जाओगे तो यहाँ पे भी आपको लॉस हो सकता है। डेली CHART या 5 मिनट किसी को भी FOLLOW करो तो लॉस हो सकता है।
तो यहाँ पे हमें क्या करना, सिंपल सा एक काम करना, हमें ट्रेडिंग ही अवॉइड करना। यानी जब हमें इन सब के तरफ से कोई भी क्लियर कट डायरेक्शन नहीं मिले, हमें किसी एक पे भरोसा नहीं करना है, हमें ट्रेडिंग अवॉइड करना है, यानी यहाँ पे हम ट्रेड ही इनिशिएट नहीं करेंगे। तो ये चीज़ समझ में आ गया कि इसके बेसिस पे आप किसी को भी FOLLOW कर लो, आपके लॉसेस के चांसेस इंक्रीज होंगे। तो ऐसे कंडीशंस पे आपको ट्रेडिंग अवॉइड करना है, किसी एक पे भरोसा नहीं करना है। ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। अब हमें ट्रेड करने की जरूरत कब है? अब देखिए वापस से प्राइस आपका ऊपर साइड की तरफ गया और जैसे ही आपका 2510 के लेवल को टच किया, यहाँ पे long tail at the top दिखा, मतलब बायर्स में कमजोरी आ गया जिसकी हम उम्मीद पहले से ही कर रहे थे, और प्राइस आपका नीचे आना स्टार्ट हो गया है। तो यहाँ पे हम टाइम देखते हैं कि कब बायर्स में कमजोरी आया, 9:45 के करीब। अगर हम इस टाइम पे OPTION CHAIN को देखें तो OPTION CHAIN में कंटिन्यूअस हमें 2500 के लेवल पे ही कॉल साइड में बिल्डअप देखने को मिल रहा है, मतलब ये अभी भी बना हुआ है कि प्राइस आपका 2500 के लेवल पे आ सकता है। अब हम यहाँ पे OI buildup को देखना चाहेंगे कि OI buildup हमें क्या बता रहा है। OI buildup अगर हम देखें तो 946 से शॉर्ट बिल्डअप शुरू हो गया, मतलब अब यहाँ पे तीन चीज, OI हमें बोल रहा है कि आप सेल साइड की तरफ जा सकते हो, हमें CHART भी यही बता रहा है कि आप सेल साइड की तरफ जा सकते हो, और काफ़ी हद तक OPTION CHAIN भी हमें यही बता रहा है कि सेल साइड की तरफ जा सकते हो, लेकिन 2500 तक के लेवल के लिए। यानी ये तीनों हमें एक डायरेक्शन में जाता हुआ दिख रहा, यानी तीनों हमें एक डायरेक्शन को FOLLOW करने के लिए बोल रहा है। तो जब तीन या फिर इससे ज़्यादा हमें एक डायरेक्शन को FOLLOW करने के लिए बोल रहा है तो यहाँ पे हम इस डायरेक्शन को FOLLOW करेंगे। अगर तीनों एक दूसरे को कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है तो हम किसी को भी FOLLOW नहीं करेंगे, किसी एक को FOLLOW करेंगे तो नुकसान हो सकता है। तो यहाँ पे हम 5 मिनट के टाइम फ्रेम पे आते हैं और यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, इस लेवल के आसपास यानी 2510 के आसपास हम क्या कर सकते हैं, सेल साइड की तरफ ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। लेकिन टारगेट प्राइस क्या होगा, 2500 ही टारगेट प्राइस होगा, यानी सिर्फ 10 पॉइंट का टारगेट प्राइस है। एसएल की अगर हम बात करें तो एसएल आपका 2516 के करीब होगा, यानी यहाँ पे 10 पॉइंट का प्रॉफिट मिल रहा है, यानी आधा परसेंट से भी कम का प्रॉफिट मिल रहा है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस ट्रेड को हम लेना अवॉइड करेंगे, क्योंकि यहाँ पे अगर हम ऑप्शंस में भी ट्रेड करते हैं तो जितना ब्रोकरेज आएगा उतना ही प्रॉफिट होगा, या फिर हमें ब्रोकरेज भी अपने पॉकेट से ही देना पड़ेगा। ऑप्शंस में 10 पॉइंट के बेसिस पे प्रॉफिट निकाल पाना थोड़ा सा मुश्किल होगा। तो यहाँ पे हमने जो डायरेक्शन प्रेडिक्ट किया वो काफ़ी हद तक सही था, लेकिन हमें प्रॉफिट कम मिल रहा है, इसके बेसिस पे हम ट्रेड अवॉइड करेंगे। लेकिन यही काम अगर आपका कहाँ पे हो रहा था, 2530 के लेवल पे हो रहा होता तो हम डेफिनेटली सेल साइड की तरफ जाते हैं for the target price of 2500, जहाँ पे हमें लगभग मोर देन 1% का प्रॉफिट मिलता हुआ दिखता है। तो ऐसे कंडीशन में हमें ट्रेड करना और जब सारे एक दूसरे कॉन्ट्राडिक्ट है हमें ट्रेड नहीं करना। एक और एग्जांपल हम देख लेते हैं। हम आ गए अदानी पोर्ट्स के 5 मिनट के टाइम फ्रेम पे। यहाँ पे देख लीजिए प्रीवियस ट्रेडिंग सेशंस यानी eight of November, seventh of November की बात करें, एट ऑफ नवंबर को तो हॉलीडे था। तो यहाँ पे क्लोजिंग दिया आपका 850 के नीचे। उसके बाद प्राइस आपका गैप ओपन हुआ है और 850 के ऊपर ओपन हो गया, यानी 850 जो हमारे लिए रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा था वो अब क्या बन गया, वो हमारे लिए सपोर्ट लेवल बन गया। यानी यहाँ पे भी 5 मिनट के टाइम फ्रेम पे हमें बाई करने को बोल रहा है और यहाँ से भी हमें क्लियर कट क्या मिल रहा है, ब्रेकआउट के हिंट और इंडिकेशंस मिलते हुए दिख रहे हैं। अब हम आएंगे डेली टाइम फ्रेम के CHART पे अदानी पोर्ट्स के। अगर हम इसके डेली टाइम फ्रेम पे आते हैं तो यहाँ पे भी काफ़ी हद तक हमें ग्रीन कैंडल स्ट्रांग वाला दिख रहा है, जिसमें क्या हुआ है, जिसमें ये जहाँ पे ओपन हुआ है वही इसका लोएस्ट पॉइंट है। यानी यहाँ पे एक और strategy open equal to low को FOLLOW करते हुए हम बाई साइड की तरफ जा सकते हैं। यानी डेली CHART भी डायरेक्ट तो नहीं, लेकिन काफ़ी हद तक हमें बाई साइड की तरफ जाने के लिए बोल रहा है। तो दोनों एक दूसरे को FOLLOW करता हुआ दिख रहा है। अब इसके बाद हम आते हैं OPTION CHAIN पे। OPTION CHAIN हमें क्या कुछ बता रहा है। OPTION CHAIN पे अगर हम देखें 850 के लेवल पे, तो यहाँ पे अभी भी हमें कॉल साइड की तरफ ज़्यादा कॉल राइटर्स दिख रहे थे और पुट साइड की तरफ हमें कम पुट राइटर्स दिख रहे थे, जो कि अभी सिचुएशन है, लगभग यही सिचुएशन उस टाइम पे भी था। तो अब यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, इसको देख के लग रहा है कि प्राइस इसके ऊपर ज़्यादा देर तक नहीं टिकेगा, लेकिन किस कंडीशन में टिक सकता है, अगर इसके बाद हमें बायर्स के तरफ से सपोर्ट मिले तो फिर इसके बाद प्राइस आपको ऊपर टिकता हुआ दिख सकता है। तो बायर्स की तरफ से सपोर्ट मिल रहा है या नहीं मिल रहा, उसका आइडिया हमें कहाँ से मिलेगा, उसका आइडिया हमें मिलेगा OI बिल्डअप से। तो हम OI बिल्डअप कहाँ देख सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको ऑलरेडी बताया, धन के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में आप फ्री में इस डेटा का एक्सेस कर सकते हैं। ट्रेडिंग और Demat account धन में नहीं है तो आप ओपन कर सकते हैं, इस वीडियो के लिंक में डिस्क्रिप्शन ऑलरेडी दिया गया है। तो यहाँ पे हमने पहला पंद्रह मिनट देखा कि न्यूट्रल इंडिकेशन है, मतलब यहाँ पे सेल साइड की तरफ जाने के लिए ये भी नहीं बोल रहा, मतलब ये कॉन्ट्राडिक्ट तो नहीं कर रहा है लेकिन सपोर्ट भी नहीं कर रहा, तो हमें इसके तरफ से सपोर्ट चाहिए होगा। हम थोड़ा सा वेट करेंगे और यहाँ पे 9:30 के बाद यहाँ पे लॉन्ग बिल्डअप आ गया, मतलब ये भी हमें बाई करने को बोल दिया। मतलब 9:30 के बाद जो भी इंडिकेटर्स हम देख रहे हैं सारे का डायरेक्शन ऊपर साइड की तरफ है और सब के तरफ से बाय इंडिकेशंस मिलता हुआ दिख रहा। मतलब अब हम यहाँ पे ट्रेड इनिशिएट करेंगे और ये जो डायरेक्शन बता रहा है उसको हम काफ़ी हद तक FOLLOW करेंगे। तो चलिए वापस से हम 5 मिनट के टाइम फ्रेम पे आते हैं। अगर हम अदानी पोर्ट्स के 5 मिनट के CHART पे वापस आते हैं तो यहाँ पे हमें जो बाई साइड की तरफ एंट्री कब लेना था, 9:30 के बाद हम कभी भी एंट्री ले सकते हैं। देखिए 9:30 के बाद जो प्राइस आपका आया है 865 के आसपास हम आसानी से एंट्री ले सकते हैं। इन 865 से लेके 870 के बीच में हम आसानी से एंट्री ले सकते थे। एसएल की बात करें जो इसका लोएस्ट पॉइंट है, लोएस्ट पॉइंट क्या बन रहा है, 860 के आसपास बन रहा है, यानी यहाँ पे हमारा जो एसएल बनेगा वो 860 करीब एसएल बनेगा। टारगेट प्राइस की अगर हम बात करें तो 900 यहाँ पे हम टारगेट प्राइस रखेंगे। अब 900 यहाँ पे हम टारगेट प्राइस क्यों रख रहे हैं, इसके लिए हम वापस से OPTION CHAIN पे आना चाहेंगे और यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा।
कि आप देख सकते हैं 850 के बाद सबसे हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट कहाँ पे देखने को मिल रहा है, कॉल साइड की तरफ 900 के लेवल पे, यानी अगला रेजिस्टेंस और हर्डल हमें यहीं पे देखने को मिल रहा है। अगर प्राइस इसको ब्रेक करके ऊपर निकला और यहाँ पे बायर्स के तरफ से सपोर्ट मिलता है तो फिर प्राइस आपका 900 करीब ही रुकता हुआ दिख सकता है, ये हमारा टारगेट प्राइस बन जाएगा। तो इसी के लिए हमने यहाँ पे जो टारगेट प्राइस सेट किया है वो 900 का सेट किया है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो रिस्क और रिवॉर्ड भी काफ़ी हद तक हमारे फेवर में मूव करता हुआ दिख रहा है। और जो भी इंडिकेटर्स हम यूज करें, चाहे टेक्निकल CHART हो, OI बिल्डअप हो, OPTION CHAIN हो या फिर डेली CHART हो, सब हमें बाई साइड की तरफ जाने के लिए बोल रहा, कहीं से भी हमें कॉन्ट्राडिक्टरी मूव देखने को नहीं मिल रहा। तो यहाँ पे हम आसानी से बाई करेंगे। और देखिए फिर मार्केट आपको डायरेक्शन को FOLLOW करते हुए गया और लगभग जो हमारा टारगेट प्राइस था 900, इसको इसने हिट कर दिया। यानी यहाँ पे लगभग हम अच्छे खासे प्रॉफिट के लिए गए। हम लगभग 865 के आसपास एंट्री किए थे, यानी लगभग हमें 35 पॉइंट और 35 पॉइंट का मतलब है कि कितना परसेंट हो गया, लगभग हमें 4% से ज़्यादा का प्रॉफिट मिलता हुआ दिखा। 4% का प्रॉफिट हमें फ्यूचर्स में मिलता हुआ दिखा। ऑप्शंस की अगर हम बात करें तो ऑप्शंस में भी यहाँ पे हमें अच्छा खासा प्रॉफिट मिलता हुआ दिख जाएगा। 35 पॉइंट का मतलब है कि यहाँ पे हमें 15 पॉइंट से 20 पॉइंट का प्रॉफिट हमें कहाँ पे मिल जाएगा, ऑप्शंस में भी हमें मिलता हुआ दिख जाएगा अगर हम 850 के कॉल ऑप्शंस को बाई करना इस कंडीशंस में प्रेफर करते तो। इसके बेसिस पे आप ऑप्शंस में, फ्यूचर्स में कहीं पे भी ट्रेड ले सकते हैं। और ट्रेड कब लेना, जब हमें सारे एक दूसरे को FOLLOW करते हुए देखे तब ट्रेड लेना, कॉन्ट्राडिक्ट करे तो ट्रेड नहीं लेना। तो उम्मीद करते हैं technical chart, option chain, OI buildup, इन सब में जो आपको कंफ्यूजन था वो कंफ्यूजन आपको दूर हो गया होगा। सो, अगर आपको वीडियो पसंद आया, वीडियो को लाइक करके हमें इंकरेज कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप वीडियो मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।